Hello friends, Manutech channel में आप सबका स्वागत है। आज हम मेड इन इंडिया का दो shotgun microphone को कंपेयर करते हैं, ऑडियो रिकॉर्डिंग करके टेस्ट भी करते हैं। ये दोनों मेड इन इंडिया है। एमएक्स कंपनी का दो shotgun microphone को हम यहाँ पे टेस्ट कर रहे हैं। एक microphone है MX MM1 का, जैसा कि आप Boya MM1 देखा होगा, सेम टू सेम वैसा ही रहेगा, केवल वो ब्रांड का नाम अलग है, बाकी बिल्ड सब सेम टू सेम है और वॉइस भी सेम टू सेम होगा। ठीक है, ये एक MM1 एक shotgun microphone. इसके अलावा और एक microphone है जो MX 320A, ये एक shotgun microphone है। अभी जो अभी आप आवाज़ सुन रहे हैं ये वाला है MX MM1 का shotgun microphone. ये छोटा रहेगा, इसके लिए एक्स्ट्रा पावर का ज़रूरत नहीं है। इसका 3.5 mm का जैक होता है, वो डायरेक्टली हम मोबाइल phone को या फिर कैमरा को अटैच करके रिकॉर्ड कर सकते हैं या फिर लैपटॉप को कनेक्ट करके रिकॉर्ड कर सकते हैं। ये दोनों केबल जो भी है TRS का और TRRS का, ये प्रोडक्ट के साथ ही आता है। और, और एक बात यह है कि दोनों बजट फ्रेंडली microphone से, और कोई भी स्टार्टिंग में, मतलब जो यूट्यूब चैनल शुरू में नया शुरू कर रहे हैं या फिर बिगिनर्स है या फिर कंटेंट क्रिएटर्स है, घर में रिकॉर्ड कर रहे हैं या फिर इंटरव्यूज ले रहे, इन लोगों के लिए मतलब बजट ये दोनों microphone आते हैं। ये 2000, 2000 आसपास नियर बाय होते हैं दोनों microphone. ये छोटा वाला shotgun microphone है M M, MM1 वाला, ये 2000 से कम है। ठीक है, ये दोनों हमें अमेजन में मिल जाती है। ठीक है, तो अभी, अभी जो आप आवाज़ सुन रहे हैं वो MX का MM1 का microphone से सुन रहे हैं। ये Overhead मैंने ऊपर ऐसा लगा हुआ है। ठीक है, तो इसका आवाज़ कैसा है आप मुझे कमेंट में बताइए। अभी हम जो आवाज़ सुनने जा रहे हैं नया वाला दूसरा वाला microphone, ये, ये MX का 320A का ब्रांड वाला microphone है और ये हमें एक लंबा बॉक्स में आता है। बॉक्स आपको देखने में ऐसा दिखता है। ठीक है, तो इसके ऊपर हमें पिक्चर होती है और इसका ब्रांड होता है MX 320A बोल के। ये यूनिडायरेक्शनल shotgun microphone है। ठीक है, इसमें मैक्सिमम होते हैं, ये condenser microphone होती है, इसके लिए हम फैंटम पावर का जरूरत होती है। तो 1.5 का एक बैटरी लगती है, बैटरी ज़्यादा दिन चलती है। ठीक है, और इसके साथ हमें मिलता है एक XLR केबल जो बहुत लंबा है, आप यहाँ पे देख सकते हो। ठीक है, एक एंड में इसे हमें क्वार्टर इंच का एक पिन होता है और इसके साथ हमें एक अडाप्टर भी आता है। ये हम ऑडियो रिकॉर्डर को कनेक्ट भी कर सकते हैं या फिर हम डायरेक्टली एम्पलीफायर को या फिर इंटरफेस को कनेक्ट कर सकते हैं। कोल्ड शू माउंट मिलेगा हमें। और एक, एक बार हमें कनेक्ट करने से पहला इसका बिल्ड क्वालिटी एक बार देख लेते हैं। इसका बिल्ड क्वालिटी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये वाला shotgun microphone पूरा मेटल का है और ऊपर इसका बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छा है और सामने भी इसका बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छा है। तो प्रोटेक्शन बहुत अच्छा है, पूरा का पूरा मेटल का है, ब्लैक कलर का। और इसके सामने हम देखेंगे तो यहाँ पे ब्रांड का नाम होता है और यूनिडायरेक्शनल microphone बोल के लिखा होता है। इसका मॉडल नेम है M X T twenty A बोल के, ठीक है। और नीचे थोड़ा आएँगे तो हमें यहाँ पे एक बटन दिखेगा। ये बटन हमें तीन ऑप्शन रहेंगे, एक ऑफ बोल के एक रहेगा नीचे, और उसके ऊपर नॉर्मल, और उसके ऊपर टेली बोल के और दो ऑप्शन होंगे। ये हमें रिकॉर्ड करने का जो सिचुएशन के हिसाब से, मतलब ज़्यादा गेन करने का, गेन कम करने का, मतलब रिकॉर्ड करने के सिचुएशन के ऊपर डिपेंड होता है। ये ज़्यादा नाइसी एरिया है कि नॉर्मल साइलेंट एरिया इसके ऊपर डिपेंड होता है, ठीक है। सो नॉर्मल एरिया में नॉर्मल यूज़ करते हैं, और ज़्यादा अगर ज़्यादा ज़ोर से आवाज़ रिकॉर्ड करना है तो हमें टेली मोड से यूज़ करके रिकॉर्ड कर सकते हैं, ठीक है। इसका बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छा है। और एंड में हमें यहाँ पे एक्सएलआर केबल कनेक्ट करने के लिए एक ऑप्शन यहाँ पे होता है। तो यहाँ पे जो जो केबल हमें मिला है कंपनी के तरफ से, जो हम केबल यहाँ पे कनेक्ट करके रिकॉर्ड करते हैं। अभी जो आप आवाज़ सुन रहे हैं वो ये M X M M one का है। अभी जो आवाज़ सुनने जा रहे हैं ये वाला M X three twenty A का आवाज़ सुनने जा रहे हैं, ठीक है। ये मैं बंद करके इसे Overhead पे मैं यहाँ यहाँ पे लगाने वाला हूँ, ठीक है। फ्रेंड्स, अभी इसको मैं यहाँ पे बैटरी डाल दिया, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। और इसके ऊपर मैंने विंडशील्ड लगा दिया। ऐसा भी इंडोर के अंदर विंडशील्ड का जरूरत तो है ही नहीं, ठीक है, तो भी मैंने यहाँ पे लगा दिया। और इसके पीछे जो है एक्सएलआर केबल जो इसके साथ आया है वो मैं कनेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। और दूसरा एंड है ये मैं ऑडियो इंटरफेस को कनेक्ट करने जा रहा हूँ। जो अगली आवाज़ आपकी होगी, अगली आवाज़ जो मेरी होगी ये वाला microphone से होगी। दोस्तों, अभी जो आवाज़ आप सुन रहे हो मेरे से ये वाला जी ये microphone से आ रहा है, M X T twenty A से। ये मैं ऊपर यहाँ पे कनेक्ट किया है, ये स्टैंड के ऊपर, मतलब Overhead बोल के, क्योंकि ये फ्रेम में एक्चुअली दिखना नहीं है, लेकिन मैं जानबूझ के दिखाने के लिए यहाँ पे छोटा थोड़ा छोड़ दिया, क्योंकि आपको समझ में आएगा कि मैं इससे ही बात कर रहा हूँ, ठीक है। ये जो आप अभी आवाज़ सुन रहे हो ये नॉर्मल मोड से अभी आवाज़ सुन रहे हो। अभी टेली मोड में चेंज किया तो ये थोड़ा गेन बढ़ जाता है। दोस्तों, अभी जो आवाज़ आप सुन रहे हो ये टेली मोड का ऑप्शन है, तो इसमें आवाज़ ऐसा लगती है। तो जनरली ये वाला जो microphone यूज़ करते हैं इंटरव्यूज़ के लिए और कंटेंट बनाने के लिए और फील्ड रिकॉर्डिंग के लिए भी यूज़ होता है। तो ये डिफरेंट डिफरेंट तरफ से यूज़ होता है, क्योंकि shotgun microphone का एक खासियत ये है कि ये सामने वाला से सामने से आवाज़ पकड़ता है, तो पीछे वाला आवाज़ और सराउंडिंग की आवाज़ उतना ज़्यादा पकड़ता नहीं, मतलब कैच नहीं करता है। इसलिए इसका इसे ज़्यादा नॉइसी एरिया में, जैसा कि न्यूज़ जो रिपोर्टर्स हैं इस इस microphone ज़्यादा यूज़ करते हैं, वैसे भी इंटरव्यू में भी ये वाला ज़्यादा यूज़ करते हैं, ताकि इंटरव्यू वाला जो जनरली जो पूरा सराउंडिंग में मतलब पब्लिक में होती है या फिर नॉइसी एरिया में होती है, आवाज़ के सराउंडिंग्स में होती है, इसलिए ये आवाज़ अच्छा रिकॉर्ड करने के लिए ये वाला microphones होती है। जनरली shotgun microphone हमें कॉस्टली होती है, जो दूसरी कंट्री से जो जो आते हैं, जैसा कि रोड से ऑस्ट्रेलिया से आते हैं और और जापान से आते हैं थोड़े, और कोरिया से आते हैं और फिर चाइना से आते हैं। लेकिन यहाँ पे एम एक्स shotgun microphone ये इंडिया से है। मुझे लगता है ये आवाज़ अच्छा रिकॉर्ड कर रहा है। और जो नए नए शुरू कर रहे हैं यूट्यूब चैनल, जो बिगिनर्स है या फिर कंटेंट क्रिएट कर रहे हैं, उनके लिए ये बजट में आ जाता है, छोटा बजट में shotgun microphones आता है। लेकिन यहाँ पे एक ध्यान रखना पड़ेगा, microphone का मतलब केवल microphone नहीं है, microphone के साथ ऑडियो इंटरफेस जो आता है वो भी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि ये फैंटम पावर का है। वैसा भी ये फैंटम पावर का नहीं है, जो पहला आवाज़ सुना है ये फैंटम पावर का तो है ही नहीं, ठीक है। ये देखने में छोटा लगता है और पीछे आपको 3.5 पॉइंट mm जैक कनेक्ट करने के लिए, मतलब ये जो वाला केबल आता है ये प्रोडक्ट से आता है, ये हम कनेक्ट करके डायरेक्टली मोबाइल फ़ोन में या फिर कैमरा में रिकॉर्ड डायरेक्टली कर सकते हैं, ठीक है। ये जो पावर है कैमरा से लेती है या फिर मोबाइल फ़ोन से लेती है, ठीक है। इससे पहला मतलब ये Boya MM1 आप अगर देखेंगे तो same to same build quality होता है, कुछ भी थोड़ा भी कुछ भी चेंज नहीं है, सेम टू सेम है। केवल ये ब्रांड जो है, ब्रांड का नाम अलग है, बाकी का सब सेम है, ठीक है। तो ये वाला जो है मेड इन इंडिया है, आप इसे भी खरीद कर खरीद सकते हो, दो हज़ार से कम गिरेगा। और ये भी microphone जो आप सुन रहे हो ये भी आवाज़ अच्छा है तो मुझे कमेंट कर दीजिए, ये भी कम में आएगा, बजट फ्रेंडली microphone से। अगर कोई बिगिनर्स है तो ये वाला बजट वाला microphone लेकर आप यूट्यूब चैनल या फिर कोई भी कंटेंट क्रिएशन के लिए यूज़ कर सकते हो। ये दोनों microphone से कौन सी आवाज़ अच्छी है ये मुझे कमेंट करके बता दीजिए। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, बेल बटन दबाइए ताकि आपको ऐसा वाला कंटेंट का वीडियोस मिलते रहेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। नमस्ते।